हेलो, आवाज आ रही है मेरी? चलिए नमस्कार यार, hi this is Deepak here. आज ये जल्दी से और देख लेते हैं आज हमारे पास क्या है सेशन के अंदर और what we are trying to get the understanding. Good morning है सबको। एक पैसेज बोला था मैंने, ठीक है, और मैंने बोला था कि पैसेज करेंगे, पैसेज के बाद फिर हम और बातें करेंगे, ध्यान रखिए, ठीक है। तो मेरी तरफ से सब लोगों को शुभ प्रभात, गुड मॉर्निंग। और आगे बढ़ते हैं गाइस, देखते हैं क्या है हमारे पास आज करने को। एक पैसेज मैंने रखा है सीटेट का, ऑल्दो हो सकता है आप में से कई लोगों ने पहले पढ़ रखा हो वो, लेकिन मैं उसके वोकैबुलरी, वर्ड्स और ये सब आ, कराएंगे, ठीक है, और उस पर बात करेंगे। मैं तो आ गया हूँ, लेट कब हो गया, ठीक है। और यार मैंने बोला इंग्लिश में लिख लिया करो मैसेज, जब सर लेट होते हैं तो पक्का कोई नेटवर्क इशू होता है। When sir, sir gets late there must be some network outages, there must be some network issues, है ना। तो वो बहुत छोटी छोटी लाइनें होती हैं जिसको हम इंग्लिश में कन्वर्ट कर सकते हैं, and every single line is gonna give you something out of it, okay. आज मैं देखता हूँ कई लोग बहुत अच्छी इंग्लिश लिख पा रहे हैं, ठीक है। I want to join you in paid batch. Prateek यार आप देखिए, अब तो वो पुराना बैच हो गया है, मैं सही बोलूँ तो, तो ज्वाइन कर सकते हो, लेकिन उस पर फिर आपको रिकॉर्डेड ज़्यादा मिलेगा, ठीक है ना। Adhyayan Mantra की आप उस पर जाके साइट पे ज्वाइन कर सकते हो, कोई इशू नहीं है, ठीक है। चलिए, मैंने बोला ना नए साल में कुछ नई बातें करने वाले हैं and will be talking about lot of things. चलिए आ, <clears throat> कर दे, शुरू कर देते हैं यार, है ना। और विदाउट वेस्टिंग टाइम एक पैसेज मैंने रखा है आपके सामने, आपको मैं एक मौका दे देता हूं पढ़ने का। लीजिए मैं हट चुका हूं और वन मिनट का टाइम मैं आपको दे दूंगा। अब जो आफ्टरनून फार्मर है वो थोड़ी सी दिक्कत में रहेंगे, जो आफ्टरनून फार्मर्स हैं वो थोड़ी सी दिक्कत में रहेंगे, ठीक है। टेक वन मिनट, ठीक है, take one minute and read the stuff. जिसमें जो जो भी वर्ड आए हैं वो मेरे को लगता है कि हमारे लिए जरूरी है इंग्लिश पॉइंट ऑफ व्यू से। जब हम इंग्लिश पॉइंट ऑफ व्यू से देख रहे हैं तो वो हमारे लिए वर्ड बहुत जरूरी है। जैसे कि अगर मैं बोलूं क्या है, कहां आ गया, suppress, yes very nice word, ठीक है, there is a word suppress. फिर वर्ड आ गया एनॉर्मिटी, फिर वर्ड कौन सा आ गया, एनॉर्मिटी, ठीक है। सॉरी मैं हट जाता हूं, पहले आप पढ़ लीजिए। Please don't open you sir.
चलिए बनाने की कोशिश करें। पहले मैं आपको मौका दे रहा हूं यहाँ पे, ठीक है, कि आप अपने हिसाब से देख सके और फिर उस हिसाब से हम लेके चलेंगे। ठीक, ट्यूमल्टुअस, ट्यूमल्टुअस इमोशंस, और कौन सा है? Sky rending voice, sky rending voice, ठीक है, और कौन सा वर्ड है? चलिए जल्दी जल्दी देख लेते हैं। और तो मुझे कोई वर्ड लग नहीं रहा। प्लेज, प्लेज हम जानते ही हैं, संकल्प लेना, ठीक है ना, प्लेज हम जानते ही हैं, संकल्प लेना। एंड व्हाट एल्स, बाकी कोई ऐसा वर्ड नहीं है गाइस। चलिए नितिन, ठीक है यार, मैं देख लूंगा उसको, ठीक। चलिए देखिए पहला जो है इसमें वर्ड, पहले मैं मानता हूं कि एक वर्ड की वोकैबुलरी हमारा अच्छा होगा तो हम काफी अच्छा कर पाते हैं। पहला वर्ड आ रहा था सप्रेस, पहले उनको समझ लेते हैं। सप्रेस मतलब होता है, अगर मैं बोलूं तो किसी चीज को छुपाना, दबाना, ठीक है ना, हाइड करना। मतलब हाइड मतलब वैसे छुपाना नहीं, एक इमोशन को सप्रेस करना मतलब I could not suppress my emotion when India won the World Cup. I could not suppress my emotions when India won the World Cup, है ना। अपने इमोशंस को मैं कंट्रोल नहीं कर पाया, इसको कंट्रोल करना भी एक तरीके से बोल सकते हो, ठीक है ना, कंट्रोल करना भी बोल सकते हो। अच्छा, दूसरा हमारे पास वर्ड था एनॉर्मिटी। एनॉर्मस प्रॉब्लम क्या होती है गाइस? अगर मैंने आपके सामने लिखा इट्स एन एनॉर्मस प्रॉब्लम, तो अगर कोई चीज एनॉर्मस प्रॉब्लम है तो गाइस वो बहुत ही ह्यूज है, है ना, बहुत ही मैमथ है, ठीक है, जाइगेंटिक प्रॉब्लम है, जाइगेंटिक, ठीक, वो जाइगेंटिक प्रॉब्लम है, ह्यूज प्रॉब्लम है, मैमथ प्रॉब्लम है, ठीक है, तो उसको आप बोल सकते हो। तो एनॉर्मिटी ऑफ ओकेजन का मतलब बहुत ज्यादा, मतलब एक हाई लेवल ओकेजन थी, बहुत अच्छी ओकेजन थी, ठीक है, ये ध्यान रखना, ठीक। एक हमारे पास आ रहा है ट्यूमल्टुअस इमोशंस। ट्यूमल्टुअस होता है guys when you are full of emotions, violent and loud, violent and loud in voice. मैं हमेशा से बोलता हूं, जब कोई पॉलिटिकल पार्टी जीतती है, जब कोई पॉलिटिकल पार्टी जीतती है तो जो उसके वर्कर्स का इमोशन होता है वो बहुत ही ट्यूमल्टुअस इमोशंस होता है कि अब तो भैया जी आ गए, अब देख लेंगे संसार को, है ना, होता है ना यूपी में भैया जी विधायक, है ना, तो फिर तो दुनिया जीत ली आपने, ठीक है। तो मेरे हिसाब से वो एक ट्यूमल्टुअस इमोशंस होता है, अंदर तूफान उठा हुआ होता है। तो ट्यूमल्टुअस मतलब जब अंदर बहुत तूफान सा उठा हो, बहुत ही वायलेंट हो, बहुत ही लाउड हो, नॉइजी हो, that is called tumultuous emotions, ठीक है, ये ध्यान रखना। चलिए गाइस, और तो मुझे लग नहीं रहा। स्काई रेंडिंग, रेंड मतलब होता है चीर देना, स्काई रेंडिंग वॉइस मतलब आसमान को चीर देने वाली आवाजें। एक बार पढ़ लीजिए यार, किसी ने पढ़ना है और तो पैसेज पढ़ लीजिए जल्दी से, ठीक है, इसको पढ़ लीजिए जल्दी से, किसी ने पढ़ना है। मूव कर जाऊं नेक्स्ट शीट पे, एक बार बताइए, can I move to the next sheet? जल्दी यार, जल्दी जल्दी करना है ये काम। Can I move to the next sheet? Stupendous मतलब होता है शानदार, बहुत बड़ी आवाज है ना, स्टुपेंडस परफॉर्मेंस मतलब शानदार परफॉर्मेंस। जल्दी जल्दी करिए, थर्टी सेकेंड ले लीजिए, थर्टी सेकेंड के बाद मैं मूव कर जाऊंगा। After thirty second I will move to the next sheet. Sky rending voice, sky rending voice मतलब आसमान को चीर देने वाली आवाजें। मार्चिंग मतलब आगे बढ़ना, मार्च मतलब आगे बढ़ना, राइट। चलिए मूव करते हैं गाइस नेक्स्ट स्लाइड पे, और नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं हमारे पास क्या क्या है। एक वर्ड हमारे पास आ रहा है स्मॉदर्ड, ठीक है। चलिए पहले आप वन एंड हाफ मिनट ले लीजिए। मिलिटेंट होते हैं गाइस एक तरीके से kind of a terrorist type में, जो किसी के खिलाफ अगेंस्ट होते हैं। मार्च करना नहीं होता मार्चिंग, और मार्च मतलब आगे बढ़ना, मार्च का मतलब आगे बढ़ना। मिलिटेंट काइंड ऑफ टेररिस्ट बोल सकते हो, नॉट एग्जैक्टली दी टेररिस्ट। चलिए, heavy scented flower garland almost smothered us. From the balconies and the roofs, unseen hands showered rose petal until the road became a carpet of flower. बहुत तगड़ा स्वागत हो रहा था यार। शूक शेक की सेकंड फॉर्म है, शेक मतलब हिलाना, शूक मतलब हिलाया, ठीक है। चलिए, हैवी उनके ऊपर फूल माला फेंकी जा रही थी और क्या कहते हैं पूरी रोड जो है एक फ्लावर का कारपेट बन गई थी, ठीक है ना। और एक तरीके से स्प्रिंकल कर रहे थे रोज वाटर, ठीक है ना। उनकी जो पाम्स थी सैंडलवुड पेस्ट लगा रहे थे उस पे। तो ये सब बातें बोल रहे हैं। थोड़ा सा बस दो तीन मेन वर्ड बताऊंगा इसमें, और वो मेन वर्ड है ओमेन, मेन वर्ड है स्मॉदर्ड, ठीक है ना। और अगर मैं बात करूं तो और कौन सा है?
एज्योर, एज्योर बोल सकते हो, डिसगॉर्ज बोल सकते हो, सेंट्स बोल सकते हो। कुछ ये वर्ड हैं जो हम देख सकते हैं इसमें, है ना, कुछ नए वर्ड हैं जो हम देख सकते हैं, ये ध्यान रखिए। चलिए आ, मेरे मैं बताऊंगा यार नितिन, डिसगॉर्ज और ये सब चीज अभी बताता हूं मैं, दो मिनट दे दीजिए। गैरलैंड मतलब होता है फूल माला, गैरलैंड मतलब होता है फूल माला, ठीक है। मैं सारे वर्ड अभी बता दूंगा जो जो आप पूछेंगे। चलिए पहले वर्ड को लेके चलते हैं, स्मोदर्ड। स्मोदर्ड क्या कहता है? स्मोदर्ड कहता है my emotions were smothered, my feelings were smothered. Strangulate करना, सीटेट में पूछा भी गया है, स्टाइफल करना, थ्रॉटल करना, थ्रॉटल करना या बोल सकते हो गला घोटना, ठीक है, जिसको हम क्या बोल सकते हैं, गला घोटना। My emotions were smothered, my emotions were strangulated, stifled और थ्रॉटल्ड, ठीक है। चलिए दूसरा वर्ड उसके अंदर क्या था हमारे पास? दूसरा वर्ड हमारे पास कौन सा अच्छे वाला वर्ड देख रहे थे गाइस हम कुछ, ओमेन। ओमेन क्या होता है? A sign which shows some, a sign और warning to show something good or bad is going to happen. Something good or bad is going to happen, जिसको हम बोलते हैं ना शुभ और अशुभ, इसको हम बोलते हैं ना शुभ आ गया या अशुभ। बिल्ली रास्ता काट जाए, बिल्ली रास्ता काट जाए तो जितनी आपकी प्रिपरेशन है आज तक वो खराब हो जाती है, क्योंकि बिल्ली काम कर जाती है वहां पे। अगर आपने बहुत जबरदस्त प्रिपरेशन कर रखी है लेकिन आप जब एग्जाम देने जा रहे हैं और बिल्ली ने रास्ता काट दिया और गॉड फॉरबिड एग्जाम में कुछ गलत हो गया, तो प्रिपरेशन कुछ नहीं थी, बिल्ली की वजह से ही सारा काम खराब हुआ, है ना। और अगर आप दही खा के गए तो भाई साहब पंद्रह बीस नंबर तो बढ़ जाएंगे पक्का, है ना। तो पंद्रह बीस नंबर दही खाने से बढ़ जाते हैं और बिल्ली के आने से तीस चालीस नंबर गायब हो जाते हैं। तो ये बैड ओमेन और गुड ओमेन होते हैं, है ना। जैसे कि अगर छत पे कौवा बैठ जाए तो मेहमान आ जाते हैं, है ना। कुछ ये हो जाए तो वो हो जाता है, वो हो जाए तो ये हो जाता है। तो उसको हम बोलते हैं ओमेन ऑन ओमेन और you know the bad omen और गुड ओमेन, है ना, तो उसको बोलते हैं। चलिए, तो ओमेन का मतलब anything which is you know good और बैड उसको बोल सकते हो, anything which brings bad luck और गुड लक, ठीक है, तो उस, उसको बोल सकते हैं। चलिए यहां पर और क्या है गाइस, ओमेन के बाद एक और वर्ड हमारे पास आ रहा था एज्योर। एज्योर वेव्स होती हैं गाइस ब्लू। अगर मैं बोलूं एज्योर स्काई, एज्योर का मतलब होता है ब्लू, स्काई ब्लू बोल सकते हो, है ना, स्काई ब्लू।
डिसगॉर्ज होता है गाइस, जैसे अगर मैं बोलूं डिसगॉर्ज करना मतलब होता है, उस लाइन में देखो क्या लिखा हुआ है, उस लाइन में लिखा है देखो, city seems to have, city seems to have disgorged the entire population onto the sands. अब सारी दुनिया समुद्र के पास पहुंच चुकी है और ऐसा लग रहा है कि सिटी जो है पूरी पॉपुलेशन को उड़ेल दिया है कहां पर, है ना। यार मैं बताऊंगा, मेरे को रुक तो जाओ मुस्कान, दो मिनट रुकिए प्लीज, है ना, मैं बता दूंगा, पहले मैं जो बता रहा हूं वो बताने दीजिए, है ना, रिक्वेस्ट है आपसे, ठीक। तो city seems to have disgorged almost entire population, यानी सीधा का सीधा मतलब पूरी की पूरी पॉपुलेशन को सिटी ने कहां पे उड़ेल दिया था, उसको मैंने उड़ेल दिया था कहां पर, वो सैंड्स। सैंड्स मतलब होता है गाइस बीचेस, सैंड्स मतलब होता है बीच या समुद्र का जो किनारा होता है उसको हम बोलते हैं, ठीक है, सैंड्स को बीच बोलते हैं। और डिसगॉर्ज मतलब होता है वॉमिट कर देना, उड़ेल देना, जिसको हम क्या बोलते हैं, उड़ेल देना, ठीक है, जिसको हम प्यूक करना भी बोलते हैं, नॉजिएट करना, नॉजिया वाली फीलिंग होती है ना, नॉजिएट करना, रैक भी होता है, there are lot of other words, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक। तो अगर मैं बोलूं ये सारी चीजें बात जो है वो आपको बता रहा है। चलिए अभी तक मैं एक छोटी सी बात बता दूं, ये पूरा पैसेज ये कह रहा है कि लोग सॉल्ट मेकिंग की तरफ चल पड़े हैं, ठीक है, लोगों में बड़ा उत्साह है, लोगों के अंदर ऐसा लग रहा है जैसे कि वो कुछ बहुत बड़ा काम करने जा रहे हैं, अंदर उनके बहुत बड़े-बड़े इमोशंस हैं, सारी दुनिया जो है वो चल पड़ी है कहां, समुद्र की तरफ, है ना। यस, डिस्चार्ज और पोर आउट हो सकता है, ठीक है। अब देखिए वो यही बोल रहे हैं, अब कोई लोग पूछ रहे थे रिम्ड द शोर, रिम्ड होता है जब जाके टकराती है, है ना, जैसे लहरें होती है वो किनारे से टकराती है, उसको इंग्लिश में हम बोलते हैं रिम्ड दी शोर, ठीक है, शोर मतलब किनारा, ठीक है। बॉब्ड मतलब होता है जब कोई चीज ऐसे ऐसे ऊपर नीचे होती है, डांस करती है टाइप में, है ना, जैसे वो क्या हो रहा था, देखो वो बोल रहे हैं ना, human faces that swayed and danced and bobbed about even did the deep azure waves that rimmed the shore. यार वो ऐसा है कि जब लोग चलते हैं तो अलग-अलग हाइट के होते हैं, तो बहुत सारी भीड़ होती है, तो ऐसे लगता है लोग नीचे ऊपर कूद रहे हैं, क्योंकि आप दूर से देखोगे तो ऐसे लगेगा लोग नीचे ऊपर कूद रहे हैं, तो बॉब्ड ऐसे ही करके बोलते हैं उसको। चलिए आगे बढ़ते हैं गाइस, लास्ट स्लाइड है इसकी, जल्दी से देखते हैं लास्ट स्लाइड में क्या है। It was not, it was not the struggling batch of seven that was breaking the salt law, but hundred of thousands of filling water edge and still kept on coming, thousands of women amongst them, striding like a proud warrior. Stride मतलब होता है बहुत ज्यादा बड़े-बड़े कदमों से आगे बढ़ना। You need to stride forward in your career, to take long steps.
गाइस आप ही आप ही होते हैं, कई बार होता है कि यार आपके साथ वाले होते हैं, भाई आपने पीआरटी शुरू करा, जिंदगी पीआरटी में खत्म हो गई, है ना, और दूसरे वाला आपका दोस्त था भाई वो तो पता नहीं कहां कहां पहुंच गया। He was striding like you know the warrior. Stride होता है बड़े बड़े कदमों से आगे बढ़ना। हमें पीआरटी मिल गया, बड़ा सेटल हो गए, जिंदगी सेट हो गई, लेकिन दूसरा बंदे ने पीजीटी भी मारा, दूसरे बंदे ने पीजीटी के बाद आगे दुनिया भी देखी, नेट भी निकाला, ये भी करा वो भी करा, ही वाज अनस्टॉपेबल। तो he was striding like you know कि वो स्ट्राइड होता है बड़े बड़े कदमों से आगे बढ़ना, ठीक है। चलिए गाइज, और तो मुझे लग नहीं रहा कुछ यहाँ पे। शिमरिंग होता है चमकना, ठीक है ना। और कौन सा वर्ड है यहाँ पे? कॉपर पेंस। पेंस मतलब होता है तवा का जो मेन पार्ट होता है, फ्रंट पार्ट, ठीक है, फ्रंट पार्ट जो होता है उसको हम बोलते हैं बेसिकली पेंस। वो जब जो पेंस है वो जब गर्म पानी पे टकराया, उसका बॉजम, बॉजम मतलब होता है चेस्ट, बॉजम का मतलब क्या होता है guys? The chest of something. तो जब उसके बॉजम सॉल्ट वाले वाटर पे टकराए तो वो गर्म था हल्का सा, तो उसने सारे पानी को लैपडप कर लिया और सॉल्ट बच गया खाली, ठीक है ना। तो वही यहां पर बातें कर रहा है। चलिए आगे अब देखते हैं। चलिए अब आंसर बनाने शुरू करते हैं हम, देखते हैं हमारे पास कितने आंसर बन पा रहे हैं। Women lighted their little fire. Hues मतलब कलर होता है, ह्यूज मतलब कलर होता है, शिमर मतलब चमकना। Entire city was shimmering on the day of Diwali. पूरी सिटी शिमर कर रही थी दिवाली वाले दिन, है ना। शिमर करना, चमकना। ह्यूज का मतलब होता है कलर। इंग्लिश में बोलते हैं ना, black will take no other hue, है ना। सूरदास की काली माया चढ़े ना कोई रंग, कुछ ऐसे बोलते हैं भाई, पता नहीं हिंदी में exactly, but black will take no other hue, तो उसको कलर बोलते हैं। चलिए देखिए, वुमेन ने अपनी लिटिल फायर्स को क्यों जलाया था शी शोर पर, उसका क्या रीजन है, शी शोर पर उन्होंने क्यों चलाया था, उसका आंसर ये, अच्छा एक्सप्रेस देयर एंगर, एंगर नहीं गाइस, पर्पस ये था कि वो क्या करना चाहते थे, सी वाटर को बॉइल करके वहां से वो सी वाटर निकालना चाहते थे, ठीक है। Boil sea water to make salt, boil sea water to make salt. चलिए पहले का आंसर बना है सी फॉर कैट। पहले का आंसर क्या बना है? C for cat. गीता गलत आंसर है डी, ध्यान रखना। उनका एंगर नहीं दर्शाना चाहते थे वो, अपनी लिटिल फायर्स उन्होंने क्यों जलाई? Because they wanted to make salt. चलिए सेकंड वर्ड का आंसर बताइए। स्टुपेंडस होती है, जैसे you have given stupendous performance. Stupendous performance मतलब बड़ी शानदार परफॉर्मेंस, जिसको हम बोलेंगे वंडरफुल। स्टुपेंडस को क्या बोलेंगे? वंडरफुल। सेकंड का ए क्यों लगा रहे हो? कौन है ये ए वाला? बबली, क्या कर रहे हो? ए कहां से आएगा सेकंड में?
सेकंड में आंसर है B for Bombay. Stupendous performance मतलब होती है बड़ी शानदार परफॉर्मेंस, बड़ी ही जबरदस्त परफॉर्मेंस, ठीक है, तो उसको हम बोलते हैं, और वो क्या होगा बेसिकली बी फॉर बॉम्बे। चलिए नेक्स्ट बताइए दोनों। Opposite of the word proud, proud का ऑपोजिट क्या होता है गाइस? प्राउड का ऑपोजिट क्या होता है? What is the opposite of proud? चलिए देखिए, अगर मैं बोलूं फॉनिंग, फॉनिंग का मतलब होता है चापलूसी। I don't believe in fawning at all, I don't believe in sycophancy at all, I don't believe in adulation at all, I don't believe in flattery at all. I believe if you are, if you are talented enough to do your job, people are gonna give you weightage. जो लोग ये बोलते हैं कि वो चापलूस था इसलिए तरक्की कर गया, सुन लो मेरी बात मैं क्या कह रहा हूं। जो लोग ये बोलते हैं कि वो चापलूस था इसलिए तरक्की कर गया, अंगूर खट्टे हैं, ध्यान रखना। उन लोगों के लिए अंगूर खट्टे हैं, वो खुद कुछ नहीं कर पाते, दूसरों को बोलते रहते हैं। अगर वो कर गया तो आप क्यों नहीं कर पाए? फिर बोलते क्या है, मैं चापलूस थोड़ी हूं। अरे तुम्हारे बस की नहीं था, सीधी बात है। चलिए, अगर फॉनिंग बोलूं तो फॉनिंग को हम चापलूसी बोलते हैं गाइस। देखो प्राउड अगर है तो थोड़ा घमंड है उसमें, तो इसका जो ऑपोजिट आंसर होगा वो क्या होगा? ए फॉर एप्पल, हम्बल। ये जितने लोग डी लगा रहे हैं ना, उनको फॉनिंग का मतलब ही नहीं पता। जितने लोग ये डी लगा रहे हैं, डी वालों को फॉनिंग का मतलब ही नहीं पता, ध्यान रखना। फॉनिंग का मतलब होता है किसी की चापलूसी करना। फॉनिंग का मतलब होता है बेसिकली क्या करना? फॉनिंग का मतलब होता है गाइस, अगर मैं बोलूं तो एडुलेशन करना, है ना, साइकोफेंसी करना, काउटाउ करना, वीडल करना, ब्लेंडिश करना, इनवीगल करना, ग्रोवल करना। और अगर मैं बताता जाऊं तो शायद एक घंटा निकल जाए चापलूसी के वर्ड्स में ही, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। चलिए, हम्बल ऑपोजिट आएगा, ये ध्यान रखिएगा। हाँ जी, हार्डली वर्ड है ये तो मैं वैसे भी आपको बहुत बार करा चुका हूं। हार्डली जो बता रहा है वो सप्रेस की क्वालिटी बता रहा है। सप्रेस ये है आपका क्या, या वर्ब, और वर्ब की क्वालिटी कौन बताता है? एडवर्ब।
वर्ब की क्वालिटी क्या बताता है? एडवर्ब, ध्यान रखिएगा, ठीक है। वर्ब की क्वालिटी एडवर्ब। सीटेट में आपको एक या दो क्वेश्चन हर पैसेज में ऐसा जरूर मिलेगा where you need to identify the part of speech. Decent होता है शरीफ आदमी, कहते हैं ना बड़ा डिसेंट सा आदमी है, थोड़ा शरीफ के लिए बोला जाता है। चलिए आंसर बनाते हैं। नेक्स्ट वन हमारे पास क्या है? Participation in the salt satyagraha evoke. Evoke का मतलब होता है इमोशंस को बाहर निकालना, जागृत कर देना। इवोक का मतलब होता है इमोशंस को, क्या ना, it evokes the memory of my childhood, it evokes the memory of my childhood, है ना। जैसे कोई बच्चे क्या खेल रहे थे, कोई ऐसा गेम खेल रहे थे which I use to play in my childhood, that evoked the memory of your childhood. उसने आपके मेमोरी को इवोक कर दिया चाइल्डहुड की। तो यहां पर इवोक मतलब होता है जागृत करना, उसको बोल सकते हैं, ठीक है। हाँ जी, देखिए एक चीज और मैं बता दूं, सब लोग बहुत ही जबरदस्त वाले खुश थे, सब लोग बहुत ही जबरदस्त वाले खुश थे। तो ये ध्यान रखना, एक्साइटमेंट तो थी, लेकिन यहां पर एक्साइटमेंट से भी ऊपर एक फीलिंग है, वो फीलिंग का नाम है एक्सटेसी। एक्सटेसी का मतलब होता है extremely happy, extremely happy. When they were feeling exalted, when they were feeling exalted, they were feeling blissful. There was a euphoria kind of feeling. Euphoria, euphoria मतलब एक जबरदस्त खुशी का माहौल था, हर्षो उल्लास था, पॉम्प एंड शो था, है ना, यूफोरिया वाली फीलिंग थी। I was feeling ecstatic when I got my result, ठीक है। अनीता, एक क्लास नहीं हुई है, आप कह रहे हो इवनिंग की प्लेड क्लास नहीं हो रही, क्या बोलते हो यार। एक भारत बंद के कारण आज तक बस एक क्लास नहीं हुई, ठीक है ना। आप बोलते, मतलब वही तो मैं कई बार कहता हूं यार, इवनिंग की क्लास क्यों नहीं होगी, आज भी क्लास है शाम में, ठीक है ना। जो बैच है उसकी क्लासेस होती हैं, रेगुलर हो रही हैं, उसकी क्लास सिर्फ इसलिए नहीं हुई थी क्योंकि भारत बंद था, ठीक है ना। अदरवाइज टीटीएस ना हो ऐसा हो नहीं सकता। चलिए एक्सट्रीमली हैप्पी के लिए बोलते हैं when we are feeling ecstatic, when we are feeling ecstatic we are extremely happy. Elated, किसी ने लिखा इलेटेड, चैंपियन बैठे हैं देखो यहां पर, इलेटेड है ना, ये ध्यान रखिएगा। चलिए माया ने दिया इलेटेड वर्ड। चलिए हाँ जी गाइस, तो हमारा आंसर बनेगा एक्सटेसी, ठीक है। पार्टिसिपेशन जब उन्होंने करा, ठीक है, पार्टिसिपेशन जब उन्होंने करा।
तो ये ध्यान रख लेना कि वो क्या थे, बड़े अंदर से खुश थे। चलिए six number, the author took the pledge. Author ने क्या प्लेज लिया? सिक्स नंबर बताइए जल्दी से, ऑथर ने क्या प्लेज लिया? ठीक, ऑथर ने प्लेज लिया इंडिया फ्रीडम स्ट्रगल का पार्ट होने का। ठीक है, ऑथर ने क्या प्लेज लिया कि वो इंडिया फ्रीडम स्ट्रगल का पार्ट होगा, ये ध्यान रखना। चलिए लास्ट दो क्वेश्चन है, जल्दी से बना दीजिए। The warm welcome given to Satyagraha showed, जो इतना तगड़ा उनका स्वागत हुआ है ना, वो क्या दर्शाता है? जो इतना तगड़ा उनका स्वागत हुआ वो क्या दर्शाता है? चलिए देखिए वो, वो that Indian people turn every event into joyous occasion, नहीं बिल्कुल नहीं। जर्नल रिजेंटमेंट तो मैं बता ही चुका हूं गाइस, रिजेंटमेंट मतलब दी एंगर, रिजेंटमेंट मतलब दी एंगर और indignation, farmers resentment against the government, है ना, आयर, फ्यूरोर, ठीक है ना, आउटरीच, प्लीन, ठीक है, ये सारे वर्ड मैं एक बार में ही लिखता हूं हमेशा, ठीक है। Anger, indignation, ire, furore, outrage, spleen, ये सब है क्या आपके गुस्सा। तो क्या वो गुस्सा दिखाना चाहते थे ब्रिटिश के शोषण के खिलाफ? एक्सप्लॉइटेशन मतलब शोषण। The full support of the people for breaking the salt law, ये मुझे अच्छा लग रहा है गाइस, है ना, कि पूरा तगड़े वाला सपोर्ट था। जो इतना वार्म वेलकम हुआ वो दर्शा रहा था कि फुल सपोर्ट था, फुल सपोर्ट। आंसर बनेगा सी फॉर कैट, आंसर बनेगा सी फॉर कैट। चलिए बनाइए answer. A sea of human faces that swayed and dance, जो एक, जो लोगों के चेहरे थे जो हिल रहे थे, आगे बढ़ रहे थे, वो क्या दर्शा रहे थे, है ना। A sea of human faces that swayed and dance means people dancing while bathing, नहीं यार। Human faces resembling a sea, नहीं। People bathing and frolicking होता है to enjoy in playful manner. Frolicking का मतलब होता है to enjoy in playful manner.
चलिए अब देखो सीधी सी बात है, तीनों ऑप्शन कट गए, तो अब आपके पास बचा लास्ट ऑप्शन, वो क्या है, ये वाला है ना। तो ये दर्शा रहा था कि वहां पे बहुत एंथुजियास्टिक पीपल थे, ठीक है, ये दर्शा रहा था कि वहां पे बहुत ही एंथुजियास्टिक पीपल थे, ठीक है। चलिए गाइज ये बता दीजिए आठ में कितने नंबर आए आपके, कुछ पूछना है पूछ सकते हैं, थोड़े बहुत अब लेके चलता हूं। सेंटेंस टाइप के क्वेश्चन मैंने रखे, देखते हैं जरा कितने लोग सेंटेंस टाइप बनाते हैं। चलिए थोड़ा जल्दी करिएगा यार, थोड़ा जल्दी जल्दी करते हैं ताकि हमारे पास लाइक एंड 9:33 हो गए हैं, and will will move switch to the you know try to speak in English as much as possible. चलिए let's let's do it guys. And after our trip to beach, school started back and I was excited to see my friends. Which sentence is this? चलिए जिनके भी पांच नंबर छह नंबर है गाइस ठीक है, मुझे कोई इश्यू नहीं है, पांच छह नंबर वाले ठीक है, लेकिन चार नंबर तीन नंबर ठीक है प्रॉब्लम है। एंथुजियास्टिक होता है जब आप बहुत ज्यादा जोश में होते हो। If you are enthusiastic about something, you are feeling a zeal for someone, आपके अंदर एक बहुत जोश होता है गाइस, ठीक है, उसको बोलते हैं एंथुजियास्टिक। चलिए बताइए नाइन नंबर का आंसर क्या है, जल्दी से बता दीजिए नाइन नंबर। जिनके पास लॉजिक है वो बता दीजिए, जिनको ये आते हैं पहले से, और इसकी वीडियो मैंने डिटेल डाली हुई है, and that too with the free of cost on the YouTube. Okay, you're not supposed to pay anything for that. चलिए आ, देखिए ये वाला जो पार्ट है, कई बार लोग यही गड़बड़ करते हैं, ये वाला जो पार्ट है ये क्लॉज नहीं है, ठीक है, ये वाला पार्ट आपका क्लॉज नहीं है, ये तो ग्रुप ऑफ वर्ड का एक फ्रेज है, क्योंकि इसके अंदर कोई सब्जेक्ट वर्ब नहीं है, तो इसको तो पहले ही बाहर कर दो। इसका मतलब यहां से एक क्लॉज शुरू हो रहा है, वो हुआ यहां तक, एक बन गया क्लॉज, एंड से जुड़ने पर दूसरा भी प्रिंसिपल क्लॉज, तो एक प्रिंसिपल एक प्रिंसिपल, दो प्रिंसिपल क्लॉजेस होने पर आपका सेंटेंस क्या होता है गाइस, कंपाउंड। दो प्रिंसिपल क्लॉजेस होने पर आपका सेंटेंस क्या होता है, कंपाउंड, ध्यान रखना, ठीक है। दो प्रिंसिपल क्लॉज होने पर क्या सेंटेंस होता है, कंपाउंड। तो ये हमारा कौन सा सेंटेंस है, कंपाउंड। फराजी बिल्कुल नहीं है ये बी फॉर बॉम्बे, गलत आंसर मार्क कर रहे हो आप। चलिए नेक्स्ट बताइए।
जल्दी जल्दी आ जाओ यार, जल्दी बता दो। नेक्स्ट बता दीजिए ten number, do it fast, let's do it fast. Wrong हो गया भाई अंकित, रॉन्ग हो गया यार आपका क्वेश्चन। चलिए कोई नहीं, जो रॉन्ग हो गया उसको अगली बार ठीक करना है हमें, ठीक। चलिए लगाइए guys answer. To his great disappointment he failed to carry out his purpose. क्या आंसर लगाएँगे जल्दी यार, be quick. Ten number, to his great disappointment he failed to carry out his purpose. क्या आंसर लगा रहे हैं? ओ my God, oh my God, थामो यार। देखो पहले बताओ इसमें कोई सब्जेक्ट वर्ब है? इसमें कोई सब्जेक्ट वर्ब है? नहीं है, तो ये एक फ्रेज है, है ना। और इसका मतलब एक ही चीज बची, ये ये आपका एक प्रिंसिपल क्लॉज है, ठीक। तो आपका आंसर बना क्या? एक प्रिंसिपल क्लॉज मतलब सिंपल सेंटेंस, एक प्रिंसिपल क्लॉज मतलब सिंपल सेंटेंस, ठीक है। राधिका बी फॉर बॉम्बे क्यों लगा रहे हो जब कोई सबऑर्डिनेट क्लॉज ही नहीं है तो, ठीक है। चलिए आ जाइए next one. Evergreen trees are you know are a symbol of fertility because they do not die in the winter. चलिए मैं देख रहा हूं और उनको भी देख रहा हूं जो अपने आंसर बाद में चेंज कर लेते हैं, उनको भी देख रहा हूं। अब की बार नाम बोल दूंगा, जो पहले तो बी बोलते हैं फिर मैं बता देता हूं तो ए कर देते हैं। ऐसी नहीं चलेगी, ये नहीं चलेगा भाई, ए नॉ चौलबे। चलिए, evergreen trees are a symbol of fertility because they do not die in the winter. देखिए सीधी बात है, बिकॉज आया तो ये डिपेंडेंसी सेट करेगा, तो ये वाला क्लॉज तो बन गया सबऑर्डिनेट, ठीक है ना। और एक सबऑर्डिनेट है तो एक होगा प्रिंसिपल, एक सबऑर्डिनेट है तो एक क्या होगा प्रिंसिपल, तो ये आपका प्रिंसिपल, ये सबऑर्डिनेट। एक प्रिंसिपल और एक सबऑर्डिनेट का नाम होता है कॉम्प्लेक्स। चलिए तो यहां पर आंसर बना हमारा क्या, कॉम्प्लेक्स। चलिए very good. Hmm, malls are great places to shop, I can find everything I need under one roof.
बनाइए answer 12 number guys, give me the answer for 12 number. ये मेरे को आ नहीं रहा, अब ये आपको आ नहीं रहा तो मैंने एक वीडियो डाला हुआ है, उससे आप सीख सकते हो भाई, बिल्कुल आप उससे सीख लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। हम्म। देखिए guys, mall are great places for shop, एक बन गया क्लॉज, ये आपका प्रिंसिपल क्लॉज है, ठीक है। सेमी कॉलन से जुड़ने पर आगे भी प्रिंसिपल क्लॉजेज आते हैं, ये भी प्रिंसिपल है, ये भी प्रिंसिपल, दो दो तीन तीन प्रिंसिपल घूम रहे हैं, तो इसका मतलब ये आंसर हमारा बनेगा। ये कौन है जो ए लगा रहे हैं, ए लगाने वाले क्यों है भाई? ये 12 नंबर में ए लगाना मतलब हराकरी करना, सुसाइड कर ली है लोगों ने। जिन लोगों ने ए लगाया है वो सुसाइड कर ली है उन्होंने, और मेरा नाम मत लेना उस सुसाइड में, ठीक है ना, मैं रिस्पॉन्सिबल नहीं हूं उसके लिए। ए लगाने का पर्पज ही नहीं है जब दो दो क्लॉजेस दिख रहे हैं और दोनों प्रिंसिपल दिख रहे हैं। क्या है यहां पर? कंपाउंड। क्या आंसर है यहां पे? कंपाउंड, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। सेंटेंस टाइप ही मिल जाएगा यार आपको, है ना। चलिए आइए नेक्स्ट वन देखिए, बनाइए जल्दी से। बागी बलिया, नाम भी बड़े जबरदस्त होते, बागड़ बिल्ला, बागी बलिया। The man was mean because he was lonely and his attitude only made the situation worse. देखिए गाइस, सीधी बात है, द मैन वाज मीन एक बन गया प्रिंसिपल क्लॉज, बिकॉज से जुड़ने पर ये यहां तक बन गया सबऑर्डिनेट क्लॉज, लेकिन बट तो है, वो कहता है मैं जोड़ूंगा सिर्फ प्रिंसिपल को, बट कहता है मैं प्रिंसिपल के साथ आता हूं, तो ये वाला आपका प्रिंसिपल बन गया। जब तक आप क्लॉजेस डिवाइड करना नहीं जानते तब तक आप फंसते रहेंगे। तो ये आपका क्या हो गया? प्रिंसिपल। दो प्रिंसिपल है, एक सबऑर्डिनेट है, दो प्रिंसिपल एक सबऑर्डिनेट क्या हो जाएगा? ये आपका हो जाएगा कंपाउंड और कॉम्प्लेक्स, कंपाउंड कॉम्प्लेक्स। चलिए ये कौन सा हो जाएगा? कंपाउंड कॉम्प्लेक्स, ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट वन पे आ जाइए। अब थोड़ा सा मुझे बताने हैं नाउन क्लॉज, एडजेक्टिव। ये सबऑर्डिनेट क्लॉजेस के पार्ट होते हैं गाइस, ये सबऑर्डिनेट क्लॉजेस के पार्ट होते हैं। आज के टाइम में अगर आप किसी भी टीचिंग एग्जाम में आप बैठ रहे हैं तो क्लॉजेस आपको आने चाहिए, चाहे वो सीटेट का एग्जाम हो, चाहे वो डी ट्रिपल एस बी हो, केवीएस हो, एनवीएस हो, या इस संसार का कोई भी और exam which is related to teaching. चाहे यूपी टेट में बैठ रही हो, एमपी टेट में बैठ रही हो, we should know the clauses. चलिए, वो इतना वीक है कि वॉक नहीं कर सकता। अब देखिए दैट से मैं बता चुका हूं कि दैट से आपका सबऑर्डिनेट क्लॉज बनता है, तो ये आपका है तो एक सबऑर्डिनेट क्लॉज। अब देखो ये किसकी बात कर रहा है, वो भाग क्यों नहीं सकता है, बताइए, वो भाग क्यों नहीं सकता, वो भाग क्यों नहीं सकता? क्योंकि वो वीक है, है ना। वो भाग क्यों नहीं सकता? क्योंकि वो वीक है। अब देखो वीक जो है इंग्लिश में वो है एडजेक्टिव। वीक जो है इंग्लिश में क्या है? एडजेक्टिव। और बताइए एडजेक्टिव की जो क्वालिटी बताता है, एडजेक्टिव की क्वालिटी कौन बताता है? एडजेक्टिव की क्वालिटी इंग्लिश में बताता है एडवर्ब। तो इसका मतलब ये आपका कौन सा क्लॉज है? ये आपका एडवर्ब क्लॉज है। बस ऐसे ही निकलते हैं ये तो, है ना, ये ऐसे ही तो निकलते हैं। इतनी कोई तीर थोड़ी मारने हैं इसमें, इतना कोई like you are not suppose to apply so much of mind into it. Okay, this is something which can be a pushover if you know the concepts. Okay, if you know the concept, this may be a pushover for you in exam, right? So that he cannot run, वो भाग क्यों नहीं सकता? क्योंकि वीक है। वीक आपका क्या है? आपका एडजेक्टिव है। एडजेक्टिव की क्वालिटी एडवर्ब बताता है, तो इसलिए एडवर्ब क्लॉज। चलिए आइए एक और बताइए। Before we took our dinner, देखिए आ, मैं आपको क्लियर कर दूं, सबऑर्डिनेट क्लॉज की कोई वीडियो मैं फ्यूचर में भी नहीं बनाऊंगा और मैं अभी भी नहीं बनाई है। हाँ, सेंटेंस टाइप की आपको वीडियो मिल चुकी है, वो आपके पास होगी, ठीक है। कुछ बड़े टेक्निकल टॉपिक है जो कई बार शायद नहीं करा पाते हम, ठीक है, इस तरीके से। चलिए, my brother had come before we took out our dinner. अब देखो वो कह रहा है जब इससे पहले कि हम डिनर लेते तो क्या हो गया था, इससे पहले कि हम डिनर लेते तो क्या हो गया था।
भाई क्या हो गया था? वो आ चुका था। इससे पहले कि हम डिनर लेते क्या हो चुका था? वो आ चुका था, है ना, ये ध्यान रखना। इससे पहले कि हम डिनर लेते वो आ चुका था, ये ध्यान रखना। तो ये कम वर्ड की बात कर रहा है, और कम वर्ड यहां पर किसकी बात करेगा? वर्ब। और वर्ब की बात करने वाला कौन होता है? वर्ब की बात करने वाला होता है एडवर्ब। वर्ब की बात करने वाला क्या होता है? एडवर्ब। ठीक है, ये ध्यान रखना। तो ये कौन सा क्लॉज है? एडवर्ब क्लॉज है। ठीक है, ये ध्यान रखना। चलिए, वो उससे पहले कि वो डिनर लेता तो वो आ चुका था, तो कम की बात हो रही है, ब्रदर की नहीं। ठीक है, ये ध्यान रखना। चलिए अब ऐसा करते हैं, पांच वोकैब में जो पांच नंबर ले आएगा मैं ये समझूंगा वो दो तीन महीने से तो मेरे साथ है, है ना, और नहीं तो फिर गड़बड़ भी हो सकती है। चलिए, योर टाइम स्टार्ट्स नाउ। आराम, ज्यादा टफ वर्ड नहीं रखे, देखो मैंने आसान वर्ड रखे हैं, बड़े बड़े भी दिखा दिए, अच्छा दिखे ताकि, ठीक है। चलिए मीना यार, आपको adhayayan mantra पे ही मिलेगी, सेंटेंस टाइप की वीडियो है, वन एंड हाफ ईयर बैक की वीडियो है, है ना। हम्म, तब हमारे पास डिजिटल बोर्ड नहीं थे, हम बिल्कुल नॉर्मल पे बताया था। I am fall in english grammar, I have fallen in love with english grammar. थोड़ा सा और अच्छा बोलिए ना, I am fall in नहीं, I have fallen in love with english grammar. Yes, synonym ही पूछता हूं, अगर एंटोनिम होता तो मैं जरूर बता देता। इसमें क्या बताना है? इसमें मीनिंग बताना है, इनफ्यूरिएट का और एक्वेंट का मीनिंग बताना है आपको। I got infuriated by your questions, I got infuriated by your preposterous questions. Sometime even in the you know the paid batches people keep on asking that question that infuriates us. But वो तो हमने पेशेंस की गोली खा रखी है, है ना, इक्विलिब्रियम की रोज घर से गोली खा के आते हैं कि बेटा माइंड को सेट रखना है, बिल्कुल किसी से कुछ गलत नहीं बोलना और बिल्कुल आराम से बातें करनी है सबसे, है ना। तो वो एक हम बिल्कुल एकदम पेशेंस वाली गोली होती है हमारे पास, ठीक है। तो हमारा पेशेंस बड़ा हाई रहता है, आप कुछ भी बोलेंगे कोई दिक्कत नहीं होती। कई बार होते हैं राउडी एलिमेंट आ जाते हैं, कुछ रफियंस आ जाते हैं, है ना, कुछ हुलीगन्स आ जाते हैं, हुडलम्स आ जाते हैं, है ना, तो उनको भी झेलना ही पड़ता है गाइस। तो sometime but I get infuriated, ले लिया मैंने।
Sometime I get infuriated, ठीक है, ये ध्यान रखना। इन्फ्यूरिएट मतलब होता है जब कोई बंदा क्या हो जाए, है ना, इंसेंस हो जाए। इंसेंस मतलब भी होता है गुस्सा होना, ठीक है। Infuriated, I got you know infuriated, I got enrage, I got, क्या कहते हैं जिसको क्या बोलते हैं, एनरेज हो जाना, गुस्सा हो जाना। I got infuriated by his questions, मैं बिल्कुल गुस्सा हो गया उसके क्वेश्चन से। आई गॉट आग बबूला, है ना, आई गॉट आग बबूला when he asked the preposterous question. तो यहां पर एनरेज्ड आएगा गाइस, गुस्सा दिला देना। चलिए, एक्वेंट का मतलब क्या होता है guys? I am not acquainted with you, ठीक है, I am not acquainted with you. Acquaint मतलब होता है जान पहचान होना। किसी ने बोला, ठीक है ना, किसी ने बोला क्या कहते हैं भाई आप मेरे को मिल गए रास्ते में, हो सकता है आप मुझे जानते हो बट मैं आपको ना जानता हूं, तो मेरे ने बोला भाई sorry I am not acquainted with you, है ना, डू आई नो यू, ठीक है, ये ध्यान रखना, डू आई नो यू, ठीक है, तो I am not acquainted with you. Acquaint मतलब होता है जान पहचान होना, इसको हम बोलेंगे एकस्टम होना। I am not accustomed to these kind of environment, I am not acquainted with you. Acquaint with, accustomed to, acquaint with, accustomed to, ध्यान रखिएगा। चलिए, this is you know like the 17 18। अब देखिए, देखते हैं जरा कितने लोग बनाते हैं आंसर। यहां पर क्या है, एलिजियंस का बताना है और यहां पे ग्रम्बल का बताना है। चलिए, एलिजियंस और ग्रम्बल जल्दी बता दीजिए क्या आंसर है। कुछ अच्छे अच्छे वर्ड हैं गाइस, ये अच्छे अच्छे वर्ड है। Please start using it, these words in your daily life. This is the way you can prepare the language. Language को टाइम चाहिए, आप टाइम दीजिए, और पेशेंस चाहिए, पेशेंस दीजिए, right. Do not be in hurry और do not expect any kind of magic from anyone, ठीक है ना। What we normally do, we do expect magic from other people. This is not a magic wand in my hand which I will tap on your head and everything will be hunky dory. ठीक है, it is not gonna happen like this. Time लगता है, टाइम लगाइए, और टाइम इतना है कि पूछिए मत। हमारे पास टाइम इतना है कि हम, है ना, हर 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 किसी की फोटो पे जाके लाइक भी करते हैं। जिसके पास इतना टाइम है कि हर फोटो को जाके वो लाइक कर सके, तो उसका करियर तो पता नहीं कहाँ पहुंच जाए।
चलिए, ग्रम्बल मतलब क्या होता है? We keep on grumbling at our new life और we can keep on grumbling at our jobs. हमारी आदत ही होती है ग्रम्बल करना गाइस, है ना। We keep on grumbling, whatever we get in our life is always short, is always not up to the mark, and we, we keep on grumbling at our new job, we keep on grumbling at our, you know, the service provided by others. कई लोगों का नेचर ही बड़ा पीविश होता है, बड़ा ही कैंटेंकरस लोग होते हैं, हैरिडन होती हैं, विरागो होती हैं कई लोग, ठीक है। तो ये ध्यान रखना। तो ग्रम्बल मतलब होता है they keep on complaining. Some people keep on grumbling at their you know life कि यार मेरे को ये नहीं मिला, वो नहीं मिला, उसने ये नहीं करा, उसने मेरे लिए। अरे तुम भाई खुद कर लो जो करना है अपनी लाइफ में। हिंदुस्तान में फिर बोल रहा हूं, सिर्फ एक हिंदुस्तान ऐसी कंट्री है जहां पर सबके पास अपॉर्चुनिटी है कुछ भी करने की, आपको कोई नहीं रोक सकता, ये ध्यान रख लेना। इस संसार में अगर आपके पास वो विल पावर है तो हिंदुस्तान एक ऐसी कंट्री है जहां पे कम से कम कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं है कि आपका रिलीजियन क्या है, आपका धर्म क्या है, आपकी क्या है, सारी फैसिलिटी सबके लिए 100% अवेलेबल है, ठीक है ना। और ये प्रूवन फैक्ट्स है, ठीक है ना। मनमोहन सिंह, एपीजे अब्दुल कलाम, है ना। We have n number of you know examples where we can say that you know the opportunities are available for almost everyone. What you need to do is to put your efforts into it. But some people keep on grumbling, government ये नहीं दे रही, वो नहीं दे रही, करते रहो फिर। चलिए, ग्रम्बल मतलब होता है कंप्लेन करना, and I have seen lot of people doing that. चलिए, you have to show your allegiance towards your family, और जिसको आप सपोर्ट करते हो उसके लिए आपकी एलिजियंस होनी चाहिए। एलिजियंस मतलब फियलिटी। वेरी नाइस वर्ड यार, ये किसने लिखे हैं भाई? नीरू, बहुत अच्छा यार। Fidelity, fealty, very nice words. Showing your fidelity, showing your fealty, fealty towards his masters मतलब अपनी भक्ति, अपनी लॉयलिटी, अपनी फिडेलिटी शो करना, ठीक है, उसको बोलते हैं। तो his allegiance to the party was suspect from the very beginning, यानी वो पार्टी के लिए लॉयल है या नहीं है, ये शुरू से ही संदेह में था, ठीक है। तो इसको क्या बोल सकते हैं हम? लॉयलिटी। इसको क्या बोल सकते हैं हम? लॉयलिटी, ध्यान रखना, ठीक है। चलिए, एक लास्ट वर्ड है गाइस आज का, और फिर मैं आपसे लूंगा अलविदा, और आई होप कि मैं कुछ सिखा पा रहा हूं आपको। मैं ले रहा आपका हूं 45 मिनट, लेकिन I hope you will get lot of thing out of it. चलिए, ट्राइट का मीनिंग बताना है हमें। ट्राइट।
His trite remark failed to cut any ice with the audience. Cutting any ice होता है when you impress the audience and they change their decisions about something. So that is basically called as cutting the ice. चलिए निधि आप भी यहाँ पर है, पहली बार दिखे मुझे इस चैनल पे। चलिए आते होंगे, मैंने ध्यान नहीं दिया, सही बोलूं, क्योंकि I, I can see you on the you know Entrance Wizard channel. चलिए, his trite remark failed to cut any ice with the audience. Trite कौन से रिमार्क्स होते हैं गाइस? बहुत ही ट्रिवियल रिमार्क्स होते हैं। ट्राइट रिमार्क्स कौन से होते हैं? बहुत ही ट्रिवियल होते हैं, वही घिसी पिटी बातें की जा रही हैं, वही क्लीशे बातें, वही प्लाटीट्यूड रिमार्क्स। बिजली पानी दे देंगे तुम्हें, मुझे गवर्नमेंट बना दो। पंद्रह साल नीतीश कुमार बिहार में राज करने के बाद कह रहे हैं कि अगले पांच साल बड़े जबरदस्त होंगे। ठीक है भाई, कर लो ना, इतनी शर्म रखो थोड़ी सी, है ना। तो ट्राइट रिमार्क्स होते हैं वही पुरानी घिसी पिटी बातें जिसमें मुझे कोई इंटरेस्ट नजर ना आए, जिसको हम बोलते हैं हैकनेड। जिसको हम क्या बोलते हैं? Hackneyed. I am really tired of your hackneyed response on daily basis, है ना। मैं तुम्हारे ये हैकनेड रिस्पॉन्स से तंग आ गया हूं। इलॉजिकल नहीं, सॉरी, इलॉजिकल नहीं, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, इलॉजिकल नहीं है, ठीक। ये होगा आपका क्या, हैकनेड रिस्पॉन्स, मतलब वही पुरानी घिसी पिटी बातें। And I am tired of your trite remarks. मेरे को जब कोई आकर ये बोलता है ना, देखो मैंने आपको झूठ नहीं बोलूंगा, लोग ऐसे बुलाते हैं, कोने में ले जाते हैं, कहते हैं सर एक बात बताऊं, मैं ना हिंदी बैकग्राउंड से हूं और मैं यूपी से हूं। तो मैं कहता हूं तो क्या हो गया, हो क्या गया अगर यूपी से और हिंदी बैकग्राउंड से कोई रोक रहा है क्या? कोई कानून है क्या आप इंग्लिश नहीं पढ़ सकते? जो हिंदी बैकग्राउंड से है, जो यूपी बिहार से है, कि कोई कानून बना हुआ है क्या कि आप हिंदी इंग्लिश ही नहीं पढ़ सकते अब? अरे जब, और वो, वो लोग जब मैं उनसे पूछता हूं आपकी क्वालिफिकेशन क्या है, सर पॉलिटिकल साइंस में मैं नेट क्वालिफाई हूं। मैं कहता हूं भाई क्यों ऐसी बातें करते हो, है ना, है ना, आसमान को छूकर जमीन की बातें क्यों करते हो, ठीक है। तो जब कई बार लोग ये कहते हैं ना मैं हूं नेट क्वालिफाई और सर इंग्लिश मैं नहीं कर पा रहा हूं, मेरे को डाइजेस्ट नहीं होता, मैं सच्ची बोल रहा हूं, मेरे को बड़ा एक गिल्टी वाला फीलिंग होता है यार लोग क्या कर रहे हैं, कैसा माइंडसेट और कैसा परसेप्शन कैरी कर रहे हैं, ठीक है। सो परसेप्शन जो है वो किल करता है, बार बार बोल रहा हूं। यस, banal is also very good cone, ठीक है, banal is also very very nice one. इसमें बनाल भी लिख सकते हैं, बनाल कॉन्वर्सेशन।
I try my level best not to do any banal conversation. Hackneyed हो गया, यस बिल्कुल। अरे यूपी देखो, यूपी से बिलोंग करना तो अच्छी बात है ना, उसमें कुछ ऐसा थोड़ी है यूपी में कोई इंग्लिश बोलना मना है, है ना। बिहार यूपी में कोई इंग्लिश बोलना थोड़ी मना है। अच्छे अच्छे एक से बड़े बड़े स्पीकर फॉरेन अफसर बने हैं वहां से और सब है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा परसेप्शन चेंज करिए। चलिए आज मेरी तरफ से इतना ही है guys, this is all from my side. We learn some new word. English pedagogy शुरू करो सर, इंग्लिश पैडागॉजी कब से? यार इंग्लिश पैडागॉजी तो रोहित सर कराते हैं, मैं तो पैडागॉजी थोड़ी एक्सपर्ट हूँ, मैं तो वैसे ही दस बारह क्वेश्चन करा देता हूँ बस आपको। चलिए आज इतना ही रखते हैं गाइस, कल मिलेंगे, ठीक है, फिर नए सेशन के साथ। और this is all from my side. I hope you learn something out of it and these sessions. You can also share your feedback about it, है ना, if you want to bring some changes out of it. Uh, sir we have interested in PGT subjects. चलिए अब बाकी बातें कल करते हैं गाइस, है ना, बाकी बातें कल करते हैं। और इतना ही था मेरे पास आज, थोड़ी सी करते रहिए रेगुलर तैयारी और बिल्कुल नोट करते रहिए वर्ड्स को डेली बेसिस पे। पांच वर्ड कलेक्ट करने वाले दो हज़ार इक्कीस में दुनिया जीतने वाले हैं, ये ध्यान रखना। जो रोज पांच वर्ड कलेक्ट कर लेंगे वो बस दो हज़ार इक्कीस के बाद उनको इंग्लिश जिंदगी में परेशान नहीं करेगी। यार ये एच टेट में भी आता है राजेश, ये एच टेट में भी आता है। चलिए this is all from my side, bye bye guys.